Hello my magical family, how are you? Welcome back to my channel. आज है हमारा Self Love Series का Day 6। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है सेल्फ लव जर्नी में। आपको पता है बहुत बार हम खुद के बारे में बहुत गलत बोलते हैं, सोचते हैं, हम अवेयर ही नहीं होते कि हम क्या बोल रहे हैं। आज की प्रैक्टिस है हमारी selftalk. आज से आपको बहुत ध्यान देना है कि आप अपने बारे में क्या बोल रहे हैं। selftalk की हेल्प, selftalk की हेल्प से हम हमारे सबकॉन्शियस माइंड की जो हमने प्रोग्रामिंग की हुई है ना, गलत बोलकर, गलत सोचकर, उसे हम चेंज करेंगे। हम खुद को बहुत ज़्यादा पॉजिटिव और अमेजिंग पर्सन बनाएंगे। selftalk पे हम ध्यान कैसे दें? आज से आप जब भी खुद के बारे में बात करो, या लोगों से आपके बारे में आप कोई भी डिस्कशन करो ना, आप बहुत सोच समझ कर बात करना, क्योंकि जो आप बोल रहे हो, जो, जो आप सोच रहे हो आपके माइंड में, वो ही आप अट्रैक्ट करोगे। आपका एक एक थॉट जो आप सोच रहे हो या आपका एक एक वर्ड, वो अफर्मेशन बनता है। वही अफर्मेशन जब आप बार बार रिपीट करते हो, वो रियलिटी बनना शुरू हो जाता है। सो, जब भी आप किसी से भी बात करो, किसी से किसी भी टॉपिक पे आप डिस्कस करो आपके रिलेटेड, तो आप बहुत सोच समझ कर बात करना और देखना कि क्या ये पॉजिटिव है, क्या ये अच्छा है मेरे लिए। ये सोचना कि मैं जो भी बोलूँगी मुझे पता है वो मेरी रियलिटी बननी ही बननी है। सो, आप ऐसे अपने आप पे ध्यान दे सकते हो। और आपको एक काम और करना है, आपको मूवीज़ जिसमें लड़ाई झगड़े हों, सीरियल्स, आपको सैड सॉन्ग्स ये देखना बंद करना होगा, क्योंकि इससे भी हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा बुरा असर पड़ता है। जब हम लड़ाई झगड़े वाले सीरियल्स देखते हैं ना, हमें वो स्टार्टिंग में अच्छे लगते हैं। मान लो सास बहू का कोई सीरियल चल रहा है, उसमें इंटरेस्टिंग ही हमें खुद ब खुद इंटरेस्ट आने लगता है, क्योंकि वो बनाते ही इस तरीके से हैं, वो एक स्क्रिप्टिंग होती है जिससे हमारा इंटरेस्ट दिन ब दिन बढ़ेगा उसे देखने से, और वो हमारे सबकॉन्शियस माइंड में फिट होने लगता है, जिससे जो हम देखेंगे, जो हम सोचेंगे, जो हम बोलेंगे, उसे रियलिटी में ब-, बनना ही बनना है। इसीलिए मैं बोल रही हूँ, अगर लड़ाई झगड़ा देखोगे तो वो आपकी तरफ अट्रैक्ट होगा ही होगा। कभी आपने देखा है कि आप सैड सॉन्ग सुनते हो, वो आपको इतना अच्छा लगता है कि आपने 2-3 बार उस सैड सॉन्ग को लूप पर लगाकर सुन लिया। अगर आप एक बेस्ट रिलेशनशिप में हो ना, जब आप ऐसा सॉन्ग सुनोगे ना, तो उसके जो रिजल्ट्स होंगे ना, वो आपकी लाइफ में आएंगे ही आएंगे। आपके साथ वैसा ही होगा जैसा उस सॉन्ग में आपने सुना होगा। ये क्योंकि आपके सबकॉन्शियस माइंड में उसकी प्रोग्रामिंग हो जाती है। बार बार सुनने से, बार बार देखने से उसकी प्रोग्रामिंग हो जाती है। जब एक बार हमारे सबकॉन्शियस माइंड में जाकर उसकी प्रोग्रामिंग हो गई, उसे रियलिटी बनने से कोई भी नहीं रोक सकता। हम खुद की लाइफ के खुद क्रिएटर हैं, तो हमें बहुत सोच समझ कर देख सोचना होगा, देखना होगा कि हम हमारी लाइफ में क्या चाहते हैं, हम हम हमारी लाइफ में अच्छा चाहते हैं या बुरा चाहते हैं। इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि selftalk पे आज से आपको ध्यान देना है कि आप क्या बोल रहे हो, आप क्या देख रहे हो। आपको खुद के बारे में कभी भी कोई बुरे शब्द नहीं बोलने हैं, खुद के बारे में कुछ भी बुरा देखना भी नहीं है। अगर कोई आपके बारे में बुरा बोल रहा है, आपके बारे में किसी से कोई बात कर रहा है जो आपको अच्छी नहीं लग रही है, तो आप वहाँ पे रुको ही मत, चुपके से उठ के चले जाओ वहाँ से। क्योंकि हमें हमारे माइंड को हील करना है, हमें हमारी बॉडी को हील करना है। हमें लोगों को सर्टिफिकेट नहीं देना है कि हम ऐसे हैं। हमें पता है कि हम कैसे हैं, हम खुद के लिए बेस्ट हैं, हम यूनिवर्स के बहुत ही प्यारे बच्चे हैं। तो हमें लोगों से क्या सर्टिफिकेट लेना, लोगों का काम है बात करना, तो उन्हें करने दो। हम खुद पे उसका इफेक्ट क्यों ले रहे हैं। सो आज को आज से जब भी आप बैठो, कोई भी आपको बुक पढ़ लो, किसी से कोई बुराई मत करना, किसी के बारे में भी, ना खुद के बारे में सुनना, ना किसी के बारे में बोलना। बस ये थॉट हमेशा अपने माइंड में रखना कि मैं जो बोलूँगा, जो सोचूंगा, जो देखूँगा, वो मेरी रियलिटी बननी ही बननी है। अगर मैंने चैलेंज लिया है खुद को चेंज करने का, तो मैं किसी के बारे में कोई भी गलत बात ना सुनूंगा, ना खुद किसी से अपने बारे में कुछ सुनूंगा। जब आप ऐसे सोचते हो तो डेफिनेटली आपकी लाइफ में चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं। अभी से आपको selftalk पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। खुद के बारे में कभी भी आपको गलत ना सोचना है, ना बोलना है। कहीं बैठे हो, नेगेटिव वाइब आई, चुपके से उठ के वहाँ से चले जाओ। हमें जवाब नहीं देना है किसी को, ना ही मुंह से ना ही माइंड से। सिर्फ ब्लेसिंग दो। अगर कोई आपके बारे में बुरा बोल रहा है ना कि ये ऐसा है, इसने ऐसा कर दिया, कोई बात नहीं, उसे ब्लेस कर दो कि हाँ गॉड ब्लेस यू, और वहाँ से चले जाओ। आपके माइंड पे उसका असर नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमें हमारी रियलिटी का पता है कि वो हमारी रियलिटी बनेंगी। हमें खुद की लाइफ में सिर्फ अच्छा चाहिए, हम हमारी लाइफ में अच्छा चाहते हैं, क्योंकि हमें हमारी लाइफ में सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिविटी वाला ही रिजल्ट्स चाहिए। तो आपको ब्लेसिंग देकर वहाँ से चले जाना है। खुद पे वर्क करना स्टार्ट कर दो। आप सेल्फ लव से जुड़े हो तो स्टार्ट खुद से ही करेंगे, उसके बाद हम हर रिश्ते को, हर सिचुएशन को हील करेंगे। जब हमने खुद को हील कर लिया तो वो ऑटोमेटिकली हील होनी स्टार्ट हो होएंगी ही होएंगी, क्योंकि जब हम खुद बेस्ट बन गए तो हर चीज़ हमारी तरफ बेस्ट ही अट्रैक्ट होगी। जो हमारे लिए बेस्ट नहीं होगा ना, यूनिवर्स उसे पहले ही वहाँ से हटा देगा। वो चीज़ हमारे तक पहुँचे ही पहुँचेगी ही नहीं जो हमारे लिए बेस्ट है। आप अब से क्या करोगे ना, आप अपनी selftalk पे बहुत ध्यान दे दोगे। आप देखोगे कि मैं क्या बोल रहा हूँ। बहुत तब कभी आपने बहुत देखा होगा ना, हमें हमारे पेरेंट्स भी बोलते हैं कि कभी किसी से लड़ाई झगड़ा होना या किसी से भी आप बात करो ना, तो बोलते हैं, सब बोलते हैं ना कि बहुत सोच समझ कर बोलो, क्योंकि जो बात हमारी ज़ुबान से एक बार निकल गई ना, उसे वापस लेना बहुत मुश्किल होता है। हमारे वर्ड्स कभी-कभी इतना किसी को हर्ट कर जाते हैं ना कि हम सॉरी भी बोलते हैं ना, तब भी हमारा जो रिश्ता होता है वो ठीक नहीं होता। इसीलिए खुद के बारे में भी बोलने से पहले सौ बार सोचो कि क्या ये मेरे लिए मेरे लिए सही है या गलत है। अगर गलत है तो मुझे मेरी लाइफ में वो नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ अपनी लाइफ में अच्छा ही अच्छा चाहिए। आपने देखा होगा, मैं आपको एक एग्जांपल के साथ समझाती हूँ। आपने बहुत बार देखा होगा ना, आप बोलते होंगे कि मेरा जीवन बेकार है। आप बहुत बार बोलते होंगे कि मेरी लाइफ में क्या अच्छा है, मेरा मेरी लाइफ तो बहुत बेकार है। तो आप क्या बोल रहे हो खुद के लिए, सोचो क्या बोल रहे हो आप। नेगेटिव वाइब ही तो दे रहे हो ना खुद को कि मेरा मेरा जीवन बेकार है, मेरी लाइफ में क्या है। तो अब से इस वर्ड, इस वाक्य को आपको चेंज करना है। तो आप क्या बोलोगे? मेरा जीवन शानदार है, मैं खुश हूँ, मेरे पास सबसे बेस्ट लाइफ है, मैं बहुत खुश हूँ। ऐसे आपको चेंज वर्ड्स को चेंज करना है, क्योंकि वर्ड्स की पावर एक अफर्मेशन है। जो भी आप बोलोगे ना, वो अफर्मेशन आपके सबकॉन्शियस माइंड में जाएगी और उसके बाद उसे रियलिटी बनने से कोई भी नहीं रोक सकता, आप खुद भी नहीं रोक सकते। इसीलिए कोई भी लाइन बोल रहे हो, कोई भी वर्ड बोल रहे हो, किसी से भी बात कर रहे हो ना, तो प्लीज़ बहुत सोच समझ कर बात करना, क्योंकि हमें हमारी गलत रियलिटी नहीं चाहिए। हमारी लाइफ में हमें सिर्फ अच्छा चाहिए। आपने देखा होगा, आप ऐसे भी बोलते हैं ना बहुत बार कि पैसा मेरे पास तो बिल्कुल नहीं है, मेरे पास बिल्कुल भी पैसा नहीं है। आपके पास सौ दो सौ तो है ना, तो आप ऐसा क्यों बोलते हो? दस रुपये तो होंगे ना आपके पास, पाँच रुपये तो होंगे, एक रुपया तो होगा ना, तो आप ऐसा क्यों बोलते हो कि मेरे पास पैसा नहीं है? इस वर्ड को आप कैसे चेंज करोगे ना कि मेरी इनकम लगातार बढ़ रही है, मैं अमीर हूँ। इससे आपके जीवन में पॉजिटिविटी आएगी। वर्ड्स, लाइंस चेंज करो, हर वर्ड को जो नेगेटिव आता है उसे पॉजिटिविटी में चेंज कर दो।
आपका ये टास्क है 21 डेज़ का, आपको अपनी selftalk पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है और अगर आपको नेगेटिव थॉट्स आते हैं तो उसी समय आपको उन्हें पॉजिटिविटी में चेंज करना है। ये आपका टास्क है, ये 21 डेज़ आपको करना है। इसके बिना आपका कोई भी ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होगा, क्योंकि जब मान लो आप सारे एक्टिविटीज़ कर रहे हो, ठीक है, आपने सब बहुत अच्छे से किया, जब आपने ध्यान ही नहीं दिया selftalk पे तो उसका क्या फ़ायदा है। आप सब कर रहे हो बट आप अपने बारे में गलत सोच रहे हो, आप अपने लिए ही गलत थॉट क्रिएट कर रहे हो, तो वो काम कैसे करेगी, आप मुझे बताओ। इसीलिए आज से ये आपका टास्क है, आपको बहुत ध्यान से देखना है, आपको बहुत ध्यान से अपने बारे में, लोगों के बारे में सोचना है, बोलना है। आपके माइंड में भी आपके बारे में गलत ना ही चलना चाहिए और ना ही आप खुद के बारे में गलत सोचना है। आपको आपको जब भी सोचना है हमेशा अच्छा सोचना है, पॉजिटिव सोचना है। सो ये आपका टास्क है, ये डेली आपको करना है सभी प्रैक्टिसेस के साथ जो आप कर रहे हो। So thank you so much for your valuable time. Thank you, thank you, thank you.